हेलो फ्रेंड मैं मीठून आप सभी को आपके चैनल इजी गार्डेनिंग प्लैन में स्वागत है आज हम यह प्लैंट के बारे में आपके शर्चार करूंगा यह विंटर सीजन फ्लावार है देखिए केलेंडूला मेरा इसमें बहुत सारे फ्लावार आया है और मैं अब कैसे केलेंडूला में ज्यादा से ज्यादा फ्लावार ले सकते हो वही श्यार करूंगा और इसके बारे में कुछ श्यार करूंगा पहले जो है केलेंडूला एक विंटर सीजन फ्लावार है यह सर्दी में यह फ्लावार होता है इसमें देखिए मेरे पास दो केलेंडूला का प्लैंट है दो में एक में योलो हलका सा योलो है और एक तोरह सा डीप योलो केलेंडूला और एक बात इसका जो मिट्टी है मेरा घर का मिट्टी बनाया हुआ है देखे इसमें मास्टर कीक है और घर का सबजी का बनाया हुआ खास से मैंने ये मिट्टी रेडी किया था ब्लावरिंग भी शुरू हो गया है और इसमें देखे ये जो फ्लावर है यह हो गया है, इसमें सीट भी आना सुरू कर दिया है तो अब अभी मैं क्या करूंगा ना इसे हम काट देंगे यहां से इसे हम अभी नहीं रखेंगे इसे हम काट दिया है, इसमें सीट आ गया है ये शीर से अगने साल इसमें फ्लावार होगा लेकिन अभी मैं इसमें नहीं रखेंगे इसे काट देने से यहां से जो नया वरांचेस आएगा फिर नया नया फ्लावार होगा देख सकते हैं मेरे एक प्लैंट में कितने सारे फ्लावर है आप भी क्या रहे से देखिए मैंने यहां से भी काट दिया था यहां से भी काट दिया था यहां से भी काट दिया था फिर इसके साइट से इतने साड़े राज्यसाया सभी में फूल फ्लावर भी होने लगा और इसमें पानी देना है लेकिन ज्यादा नहीं देना है ऐसा पानी देना है जैसे इसमें रुके नहीं अच्छा सा देने से हो जाए देखे प्लैंटे मेरे प्लैंट कितने अच्छा हुआ है अब भी फ्रेंट घर में केलंडूला का प्लैंट लागाई है और मैंने जो कहा ऐसे करेए देखिए अगा बहुत सारे फ्लावार आएगा इसमें देखिए मेरे हार ब्रांचेस में इतनी सारे फ्लावार भी है कलिया भी है देख सकते तो फ्रेंट कैसे लागा मेरा वीडियो अगर अच्छे लगे तो लाइक कमल शेयर कर देना और मेरे चैनल के जो है वो सब्सक्राइब भी कर देना ताकि मेरे जो नेक्स्ट वीडियो होगा फटा फटा अपके पास पहुंच जाए थैंक्यू कुछ रहिए कर दो